आज हम आपको बता रहे हैं लाल किताब के अनुसार अश्टम भाव को सही करने के उपाए अश्टम भाव जीवन में आकस्मिक परिशानिया दुरघटना वगरा लेकर आता है अकालम रत्यू तक दे देता है अश्टम भाव को जनम पत्री में सबसे अश्टम बताया गया है तो यह उपाई जो मैं आपको बता रही हूँ इससे आपके अश्टम भाव संबन्दी दोश्ट समाप्त होंगे अश्टम भाव से कुछ अच्छी चीज़ों का भी विचार किया जाता है जैसे कि खूब रिसर्च करना दबावा खाजाना किसी को मिल जाए अचानक से बहुत धन संपदा मिल जाए बहुत हाई लेवल तक रिसर्च करता है ऐसा इंसान तो कई मामलों में अच्छा भी रहता है तो आप जो उपाई करेंगे इससे आपके अश्टरम भाव जनित जो परिशानिया हैं वो कम होंगी और अच्छी चीज़ों का उदगम आपके जीवन में होने लगेगा मैं हूँ डॉक्टर उमाश्री आप सबका बहुत स्वाधत करती हूँ अभी आफर चल रहा है 1100 रुपे में एक सवाल पूछिए बाद में आपको ये सुविदा नहीं मिलेगी इसके अलावा आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजे चैनल को और फ्रेंड्स जिन्होंने चैनल को इतना पसंद किया है, इतना प्यार दिया है, उनका मैं बहुत शुक्रियादा करती हूँ और उनके चरणवधना करती हूँ आईए फ्रेंड्स कंटीनियू करती हूँ अपनी बात को और आज आपको बता रही हूँ लाल किताब के अनुसार अश्टम भाव को स्ट्रॉंग करने के कुछ खास उपाई इन्हें कोई भी जाती धर्म के लोग कर सकते हैं जिनको अपने कुंडली में पता नहीं है कि अश्टम भाव क्या होता है तो वो ऐसे लोग करें जिनके जीवन में आकस्मिक परिशानिया बनी हुई है इन उपाईों से उन व्यक्तियों को बहुत लाब होगा तो आईए जानते हैं स्टैब बाई स्टैब कौन से उपाई आपको करने है पहला उपाई यह है कि किसी भी ऐसे मकान में ना रहें जो साउथ फेसिंग हो साउथ फेसिंग मकान लेने से कुंडली का अश्टम भाव पीडित होता है दूसरा है सफेद गाई की हमेशा सेवा करनी चाहिए अगर आपके पास इस पेस है तो आप गाई को पाल भी सकते है लाल किताब कहती है कि अपना चरित्र उजवल रखना चाहिए उससे अश्टम भाव सही होता है कभी भी अपने दामात के साथ नहीं रहना चाहिए ये लाल किताब कहती है बाकि आप देशकाल परिस्तिती के इसाब से लेवें इस बात को क्योंकि ये काफी पहले लिखी गई पुस्तक है और आज के संदर्व में बेटा बेटी बराबर हैं तो ये मैं आप पर छोड़ती हूँ बड़े भाई की भी सेवा करने से अश्टमभाव स्ट्रॉंग होता है 800 ग्राम गेहूं और 800 ग्राम गुड रवीवार से चालू करें और 8 दिन तक किसी भी धर्मिस्थान में चड़ाएं